कब्रिस्तान में कब्रों के बीच एक जिंदा रोती हुई बच्ची एक चरवाहे को मिली। चरवाहा बच्ची को लेकर थाने पहुंचा। फिर पुलिस की मदद से बच्ची को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अमरपाटन पहुंचाया गया। 21वीं सदी में भी ऐसी घटनाएं पूरे समाज को शर्मसार कर देती हैं।
जहां कब्रिस्तान में मुर्दों के जनाजे जाते हैं, वहीं एक पत्थर दिल मां ने अपनी फूल सी नवजात बच्ची को रोते बिलखते कब्रों के बीच छोड़ दिया। अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजो। शायद ये बच्ची अभी बोल पाती तो यही कहती। ऐसी क्या गलती थी इस बिटिया की या उस माँ की जिसने अपनी दो से तीन दिन की नवजात को मुर्दों के बीच कब्रिस्तान में छोड़कर माँ बेटी के सारे रिश्तों को तार तार कर दिया। मगर कहते हैं ना कि जाको राखे साइया मार सके ना कोई। कब्र के बीच रोती बिलखती नवजात पर एक चरवाहे की नजर पड़ गई। चरवाहे ने बिना देरी किए बच्ची को गोद में उठा लिया और प्यार से संभालते हुए उसे अमरपाटन थाने पहुंचा दिया। पुलिस की मदद से बच्ची को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र अमरपाटन पहुंचाया। प्राथमिक उपचार के बाद जिला अस्पताल रेफर किया गया, जहां मासूम बच्ची को डॉक्टरों व नर्सों की देखभाल में दूध पिलाया गया और अब बच्ची स्वस्थ बताई जा रही है। ये बच्ची अमरपाटन के सुन्नी मरकजी कब्रिस्तान में मिली। अब पुलिस पूरे मामले की तहकीकात में जुट गई है, मगर अब 21वीं सदी में इस तरह की घटनाएं दिल को झकझोर देती हैं।
ये कब्रिस्तान में। वहाँ मैं बकरी लेके गया था, रो रही थी तो बस वो रो रही थी तो मैं उठा लिया इनको। फिर आदमी को दो चार मिले तो उनको बोला भी कि ये लड़की कौन छोड़ के गया, तो कोई जानता ही नहीं था वहाँ। अचानक छोड़ के चली आ गई।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।